India and Afghanistan के रिलेशन में एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट होने जा रही है जिसके बारे में हम जानेंगे। Specially Afghan led Taliban government जो है वहां पे वो ये कह रही है कि वो अपना कॉन्सुलेट ऑफिस, that means जो डिप्लोमेटिक ऑफिस होता है, वो न्यू दिल्ली में खोलने वाले हैं बहुत ही जल्द। तो इन सब के साथ हम ये भी जानेंगे कि कैसे India और अफगानिस्तान का रिलेशन एंशिएंट टाइम से है, 16 महाजनपदा, और स्पेशली हम जो सुनते हैं शकुनी मामा के बारे में महाभारत में, वो एक्चुअली गांधार नरेश वहीं से थे, तो गांधार जो है अफगानिस्तान को बुलाया जाता था। तो यहाँ पे सबसे पहले न्यूज में ये होता है ना कि दो दिन पहले ये न्यूज में आया कि एक्चुअली अफगानिस्तान के डिप्टी फॉरेन मिनिस्टर न्यूज में आए और बोला, इवन ट्विटर पे भी आप यहाँ पे देख सकते हो उसका, कि वो कॉन्सुलेट ऑफिस खोलने जा रहे हैं न्यू दिल्ली के अंदर, जो कि तालिबान लेड गवर्नमेंट का होने वाला है। और उसके बाद ये न्यूज बहुत ही ज्यादा फ्लैश आउट में आया ब्लूमबर्ग के थ्रू, बिकॉज ब्लूमबर्ग ने एक रिपोर्ट डाला और आप सभी जानते हो India से रिलेटेड कोई भी न्यूज होना तो आजकल international media, even New York Times या फिर आप ब्लूमबर्ग का एग्जांपल लो, सबसे पहले छापते हैं। तो उन्होंने बोला India रिकॉग्नाइज कर सकता है तालिबान को और उनके कॉन्सुलेट ऑफिस को ओपन करेगा। लेकिन जब हमारे भारतीय ऑफिसर से पूछा गया, that means ministry of external affairs से, तो उन्होंने इसके ऊपर कोई कमेंट नहीं किया। लेकिन यहाँ पे जब आप देखते हो ना हो क्या रहा ओरिजिनलिटी में, तो पहले जो यूएस बैक्ड गवर्नमेंट की जो अफगान में लीड कर रही थी, उनका एक कॉन्सुलेट ऑफिस ऑलरेडी था न्यू दिल्ली में, और कुछ दिन पहले वो क्लोज कर दिया गया। और क्लोजर का रीजन था कि उन्होंने बताया कि टू डजन्स और ऑफिसर को सपोर्ट नहीं किया जा रहा है इंडियन गवर्नमेंट के थ्रू। और उसके बाद फिर से जब डेवलपमेंट हुई तो उन्होंने बोला कि नहीं नहीं अब सपोर्ट हो रहा है, और अल्टीमेटली अब आके उन्होंने बोला कि एक्चुअली हमें प्रॉपर सपोर्ट नहीं मिल रहा था। तो थोड़ा कंफ्यूजन तो है यहाँ पे, लेकिन आपको मैं क्लियर कर देता हूँ। तो यहाँ पे एक्चुअली में उनको सपोर्ट नहीं दिया गया था और ये उनकी बातें नहीं मानी जा रही थी इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा, बिकॉज हमारे India के ऊपर भी प्रेशर है। और उसके साथ आपको समझना होगा अभी जो रूलिंग पार्टी है अफगानिस्तान में वो है तालिबान, और तालिबान एक ऐसा एलिमेंट है जो कि India को बहुत ज्यादा सपोर्ट कर रहा है, हम इसके बारे में भी जानेंगे। तो यही कारण था कि India ने पॉज लगा के रखा हुआ था, उसका गलत मतलब निकाला यूएस बैक्ड जो एम्बेसडर्स थे अफगानिस्तान के India में, और वो India छोड़ के चले गए। लेकिन टू डजन ऑफिसर्स तो छोड़ के गए, बाकी के जो बचे हैं वो तालिबान को सपोर्ट करते हैं, ये ब्लूमबर्ग का कहना है। इसके बाद जब हम आगे देखते हैं ना, तो यहाँ पे आपको समझ में आएगा Pakistan, China and Russia का नेक्सस, बिकॉज अभी आप कोई भी न्यूज देख रहे हो ना तो उसमें ये तीनों कंट्री कहीं ना कहीं खुल के बढ़ चढ़ के एक दूसरे का साथ दे रहे हैं ताकि उनके मोटिव पूरा हो सके। और इसीलिए सबसे पहली कंट्री जिन्होंने तालिबान को रिकॉग्नाइज किया वो है पाकिस्तान, उसके बाद आप देखते हो चाइना एंड then russia. तो इन तीनों कंट्री ने ना तालिबान के कॉन्सुलेट्स को अपने यहाँ पे खुलने के लिए अलाउ कर दिया। अब जब वो वहां पे ऑपरेट कर रहे थे तो सोच रहे थे कि चौथी कंट्री India होगा, इसके लिए अफगानिस्तान बहुत दिनों से कोशिश कर रहा था और अल्टीमेटली उन्हें वो मौका मिलने वाला है, लेकिन India की तरफ से अभी तक कोई रिपोर्ट नहीं है, इसीलिए इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन है। इसके बाद जब आप देखते हो ना तो अफगानिस्तान आखिरकार इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्यों सारी की सारी कंट्री के लिए। देखिए सबसे पहले तो ये सेंट्रल गेटवे होगा सेंट्रल एशिया के लिए, बिकॉज आप यहाँ से ना सेंट्रल एशिया में जा सकते हैं जहाँ पे बहुत ज्यादा मिनरल है, और इवन अफगानिस्तान में भी बहुत ज्यादा मिनरल रिसोर्सेस हैं। उसके बाद वहां पे अफगानिस्तान में देखते हुए एक फर्जाइल इलाका जियोपॉलिटिकल वे से, जहां पे आज तक सारे के सारे ग्रेवयार्ड ऑफ एम्पायर बोला जाता है वहां पे, बिकॉज वहां पे जितने भी एम्पायर रूल करने गए, या चाहे आप यूएसएसआर ले लो या फिर आप यूनाइटेड स्टेट्स ले लो, वो सारे के सारे मिट्टी में मिल करके आखिरकार उन्हें वहां से निकलना पड़ा। तो इसीलिए उसे ग्रेवयार्ड ऑफ एम्पायर भी बोला जाता है। लेकिन India का रिश्ता उनसे बहुत पहले से है और इसी बात को पाकिस्तान बहुत अच्छे से जानता है और चाइना भी, इसलिए उन्होंने बिगाड़ने के लिए काफी कोशिश की और चाइना अल्टीमेटली फंडिंग करना भी स्टार्ट कर दिया और वहां के मिनरल रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट करने के लिए अपनी कंपनीज को ऑलरेडी भेज चुका है। और इस चीज पे ना हमें India को बहुत ही सतर्क होकर के एक्शन लेना है, बिकॉज वहां पे जब चाइना अपनी इकोनॉमी डालेगा तो आप सभी जानते हो वो अपनी मिलिट्री भी ले जाएगा और अपने लोगों के लिए भी। तो इस तरह से वो अपने टाइज को ही नहीं बढ़ाएगा, इवेंचुअली एक दिन ऐसा आएगा जब वो अफगानिस्तान को अंदर से खोखला कर सकता है। और इसीलिए यहाँ पे India as a party emerge होता है। तो India का रिलेशनशिप अगर आप करंट में देखो तो हमने 3 बिलियन दैट मीन्स 300 करोड़ के आसपास लोन दिया हुआ है, 50 मिलियन यूएस डॉलर्स का लाइन ऑफ क्रेडिट है, दैट मीन्स 500 करोड़ का। उसके बाद जो आप देखते हो तो India ने 400 करोड़ के आसपास वहां पे डेवलपमेंट एजेंडाज को बढ़ाया हुआ है, जिसमें आप सलमा डैम जैसे डैम्स को देखते हो, उसके बाद वहां पे एजुकेशन लाइब्रेरीज हैं, देन पार्लियामेंट जो वहां की बनाई गई है वो India के द्वारा बनाई गई है, और उसके साथ चार और डैम है जिसको India ने डेवलप किया है। इवन हमने Russia made M I twenty five Apache helicopters को भी अफगानिस्तान को दिया हुआ है, जिसके वजह से वो अपनी सिक्योरिटी के लिए पहले खड़े हो पाए थे। और अभी अल्टीमेटली जानते ही हो यूनाइटेड स्टेट्स काफी कुछ छोड़ के गए हैं उनके लिए। तो यहाँ पे इन सारी चीजों के होते हुए ना ये बोला ब्लूमबर्ग ने कि India ने बहुत सारा इन्वेस्टमेंट कर रखा है, India अपना इंटरेस्ट एंड अपने इन्वेस्टमेंट्स को सेव करना चाहता है, इसलिए India चाहता है कि उनका तालिबान के साथ रिलेशनशिप बहुत ही अच्छा रहे। इससे आगे जब निकलते हैं ना तो आपको थोड़ा पीछे जाना होगा, जब आपको देखना होगा India और अफगानिस्तान का रिलेशनशिप खराब कब हुआ था। हमारा एक प्लेन हाईजैक होता है पाकिस्तान के टेररिस्ट के द्वारा, जिसमें हिजबुल मुजाहिदीन के कमांडर्स और उसके साथ जो आप देखते हो दो कमांडर्स को छुड़ाने के लिए उस टाइम उन्होंने प्लेन हाईजैक किया और उसको लैंड करवाया कांधार में, और ये प्रेशर रख दिया तब की जो काबुल की गवर्नमेंट थी वो तालिबान की थी, उनके ऊपर ये प्रेशर रख दिया कि अगर तुमने ऐसा नहीं किया तो तुम्हारे जो रिश्तेदार रह रहे हैं इस्लामाबाद में हम उनके ऊपर अटैक करेंगे। तो मजबूरी में वहां पे उनको लैंड करवाया गया था और तब ये सोचा गया था कि अफगानिस्तान ने सपोर्ट किया है इस हाईजैक में, लेकिन ऐसा कुछ नहीं था। काबुल ने इस बात को बहुत ही अच्छे तरीके से क्लैरिफाई किया था इंडियन रॉ एजेंसीज को और इवेंचुअली India के गवर्नमेंट को भी। लेकिन उसके बाद जो आप जाते हो ना तो तब रॉ ने ऑलरेडी ये बोल दिया था हमारी जो रिसर्च एंड एनालिसिस विंग है हमें तालिबान के साथ रिलेशनशिप ज़्यादा अच्छा करना चाहिए। तब नरसिम्हा राव की गवर्नमेंट ने ये फैसला किया था कि नहीं, हम ऐसा नहीं करेंगे, और अल्टीमेटली हमारे रिलेशनशिप तब तालिबान के साथ खराब हो गए थे। अल्टीमेटली वो कोलैप्स भी हुए और उनके कोलैप्स होने के बाद जो आपको दिखता है ना, फिर से वो पावर में बैक आते हैं और India के साथ रिलेशनशिप अच्छा करना चाहते हैं। और उसी में हमने देखा कि कैसे तालिबान ने India के अगेंस्ट कोई भी स्टेप नहीं उठाए, India के अगेंस्ट जो फ्रिंज एलिमेंट है उनको भी रोका ताकि वो India और कश्मीर इशू को उठा ना सके। तो एक तरह से आप देखो तो तालिबान हमारे साथ हमेशा से रहा है। इसके बाद हम जाएंगे हिस्ट्री में। जैसा कि मैंने आपको बोला तालिबान के साथ ही नहीं, India का अफगानिस्तान के साथ बहुत पुराना रिश्ता रहा है। तो मैं शुरू से शुरू करता हूँ, जहाँ पे आप देखते हो गीता में, भगवत गीता में स्पेशली जो गांधार नरेश हैं, महाभारत में भी उनका यूज किया गया है। गांधार नरेश उसी जगह से बिलोंग करते हैं, गांधार जो कि अफगानिस्तान का एरिया है। और वहां पे उसके बाद जो देखते हो ना तो इंडस वैली सिविलाइजेशन में भी उसका नाम है, जिसमें 16 महाजनपदाज में एक जनपदा गांधार का भी था। और उसके बाद जब आप आगे निकलते हो ना तो काबुली वाला चना, और इसके पोएम के बारे में किसने नहीं सुना होगा, हर एक किसी ने, हम सब ने भी बचपन में पढ़ा है ये। और ये रविन्द्रनाथ टैगोर का एक पोएम है जिसे आप अभी स्क्रीन पर देख पा रहे हो। और इस पोएम में रविन्द्रनाथ टैगोर ने बोला है कि उनकी जो पोती थी वो बिना इसको सुने सोई सोती नहीं थी, और इवेंचुअली ये ऑल ओवर India के लिए बन गया। तो आप इस पिक्चर को भी देख पा रहे हो जिसमें आपको दिखेगा कि किस तरह से काबुली वाला चना हमारे पीपल टू पीपल इंटीग्रेशन को बढ़ाता है और हम अफगानी को किस तरह से देखते हैं always as a supporting nature, और हम भी उन्हें सपोर्ट करते हैं। इसके साथ आपको मैं राजा रंजीत सिंह के बारे में आपको पता होगा और दोस्त मोहम्मद की, ये मेडिवल India के टाइम की कहानी है। जब दोस्त मोहम्मद पे अटैक करना चाहता था ब्रिटिशियंस, तब राजा रंजीत सिंह ने मना कर दिया और अल्टीमेटली राजा रंजीत सिंह के मरने के बाद ही वो दोस्त मोहम्मद पे अटैक करने जा सके थे। और जब वो अटैक करने गए थे ना, तो आपको बता दूं अफगानिस्तान में अटैक करने के बाद सिर्फ एक इंसान को छोड़ा था। अफगान में जब गोरिल्ला वारफेयर चला था, ब्रिटिश India के एक सोल्जर को वापस भेजा था कि जाके बताओ कि हमने क्या किया। तो टोटल 20,000 सोल्जर्स मरे थे और उस टाइम में India के 2 लाख रुपए बेकार किए थे ब्रिटिशियंस ने। और तब से लेकर के अभी तक उसे एक फ्रंटियर बना दिया गया था ब्रिटिश के द्वारा। और India हमेशा से सपोर्ट करता है Afghan led Afghan by government को, और हम उनके इंटरनल अफेयर्स में कभी भी इंटरफेयर नहीं करते हैं। इसलिए अफगानिस्तान का India एक ऐसा नेचुरल पार्टनर है जिसने सब कुछ दिया है आज तक। अगर आप देखो तो हमने डेवलपमेंट किया, हमने लाइन ऑफ क्रेडिट दिया, हमने वहां पे सोल्जर्स को ट्रेन किया। इवेंचुअली अगर आप देखो तो उनके यहाँ से नियरली forty thousand, fourteen thousand, one four thousand लोग आते हैं पढ़ने के लिए India में और यहाँ से पढ़ के जाते हैं। और उसके साथ अगर आप देखो तो 700 सोल्जर्स को हम हर एक साल ट्रेन करते हैं अफगानिस्तान में, जो कि अभी कुछ दिन के लिए रुक गया। बाद में अगर India रिकॉग्नाइज करता है तालिबान को, formally ministry of external affairs से कोई कमेंट आता है तो हम उनके सोल्जर्स को भी ट्रेन करेंगे। और इस तरह से अफगान लेड गवर्नमेंट को हम आगे बढ़ा सकते हैं और India और अफगानिस्तान का रिलेशनशिप अच्छा होगा। बिकॉज जब आप मैप में देखोगे ना तो अफगानिस्तान हमारे लिए कितना ज़्यादा जियोपॉलिटिकल प्लेस में इंपॉर्टेंट है। और आंसर देने के लिए चाइना को भी, बिकॉज चाइना हमेशा से यूज करना चाहता है तालिब, जो कि तालिब से बना तालिबान, उसको अब आईएसआई ने बनाया था। और उसी के संदर्भ में उन्होंने सोचा था कि एक टाइम पे तालिबान अटैक करेगा India के ऊपर ताकि उनका फायदा हो। लेकिन अगर हमारा रिलेशनशिप अभी अफगानिस्तान के साथ अच्छा होता है तो हम करारा जवाब देंगे पाकिस्तान और चाइना दोनों का। तो आप क्या इसके ऊपर क्या कहना है कि कहना है कि क्या इंडियन गवर्नमेंट को अलाउ करना चाहिए अफगान लेड तालिबान को अपना एक कॉन्सुलेट ऑफिस ओपन करने के लिए न्यू दिल्ली में? तब तक के लिए thank you watching, keep striving for knowledge, जैसे भी आप चाहते हो।